असलामु अलेकूम इस लॉगड़ौन के पीरेड में आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ ये बहुत ही ज्यादा यमी, मज़ेदार, सिंपल कॉफी की रेसिपी जिसका नाम है डैलगोना कॉफी देहें कितनी मज़े ही लग रही है, आप लोग इसे जरू ड्रॉय करें बहुत ही ज्यादा मज़े की बनेगी, सभी को पसनाने वाली येसे बनाना शुरू करते हैं डैलगोना कॉफी बनाने के लिए सबसे पहले एक बाउल में दालिए दो टेबल स्पून भरके इंस्टेंट कॉफी पाउडर इसी टेबल स्पून से दालिए 2.5 टेबल स्पून शुगर, शकर याने चीनी अड़ाई टेबल स्पून और इसी से पानी दाल दे, 2.5 टेबल स्पून याने अड़ाई टेबल स्पून और पानी गरम डालिए चेलिए इसे अच्छे से बीट कर लेते हैं इसे ऐसे ही करते जाएए इसका कलर लाइट ब्राउन होने तक और अच्छे से थिक हो जाने चाहिए देखिए थोड़ा सा थिक हो रहा है इसे और थोड़ा करते जाएए आप चाहिए तो मेशिन का भी यूज़ कर सकते हैं इसे बीट करने के लिए देखिए ये तो रेड़ी है अब इस तरह से इसकी कंसिस्टेंसी थिक हो जाने चाहिए चलिए अब हम एक मग ले लेते हैं और इसमें दालिए आइस क्यूब्स इसमें दालिए दूद दालने के बार पिखिए इसे दाल देते हैं इसे इस तरह से दालने के बार इसके उपर थोड़ा सा कॉफी पाउडर स्प्रिंकल कर दें लुक अच्छा आएगा तो लीजिए हमारी बहुती ज्यादा मज़ेदार और जबरदस्त डैलगोना कॉफी अब तैयार है इसे एंजोई करिए इसे अच्छे से मिक्स करके आप पी सकते हैं देखिए देखने में कॉफी कितनी मज़े की लग रही है दूद में पहले यह आप थोड़ी सी चीनी आने शकर मिक्स करके रख लें क्योंकि इसमें जो शकर हमें डाली थी वो थोड़ी सी कम पड़ेगी दूद और इसको दोनों को अच्छे से मिक्स करके पी सकते हैं आप चाहें तो दूद गरम भी ले सकते हैं यहां पर मैंने आईस क्यूब्स का यूश किया है और ठंडा दूद यूश किया है आप चाहें तो गरम दूद में भी बना सकते हैं चली इसे हम धीरे से मिक्स कर लेते हैं इस तरह से मिक्स करके पीलें बहुत बहुत ही ज्यादा यमी होती है या आप चाहें तो तोड़े सी चीने अब भी दाल सकते हैं इसमें अगर आपको कम लगे तो या पहले ही दूद में दाल के मिक्स कर सकते हैं कॉमेंट में जरूर बताएं ये बहुत ही ज्यादा यमी टैल गोना कॉफी की रेसिपी आपको ऐसी लगी लाइक जरूर करें वीडियो पसंद आए तो फैमली और फ्रेंड्स के साथ इस वीडियो के लिंक को शेर करना ना भूलें और चैनल कुक विद फैम का लिंक भी शेर क कर लें फ्री नोडिफिकेशन्स के लिए अस्सलाम ओलेकूम